नमस्ते दोस्तों तो चली आज हम बनाते हैं छोले भटूरे छोले की एकदम है सिंपल रेसिपी में आज आप लोगे के साथ शेयर कर रही हूँ बिना प्याज, बिना लसुन, बिना कोई ताम जाम करते हुए इंस्टंट छोले बनाएंगे हम अगर आपको सुबह नास्ते में भी छोले भटूरे बनाने हो तो इससे फास्ट रेसिपी आपको नहीं मिलेगी क्योंकि बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आज आज आपको बनाना बताया है तो चेलिए सबसे पहले हम छोले बनाते हैं भटूरे बाद में बनाएंगे छोले पकने में देर लगती है तो यहाँ पे देख सकते हैं छोले को मैंने रात कोई भीगो के रखा था सुबह इसको कूकर में एक सीटी लाकर तयार कर लिया है इसे आप फ्रोजन बनाकर भी चैनल है जिस स्वातीज रेसिपी उसमें फ्रोजन कैसे रब बनाते हैं वो भी मैंने शेर किया है आप चाहे तो उस पे भी जाकर देख सकते हैं यहाँ पे देख लीजीगा टमाटर और धनिया पाउडर का मैंने पेस्ट बना लिया है क्योंकि इसमें आज हम कोई मसाला नह पकेसं और तेल टमाटर का थे भी मैंने टमाटर का दो अज़े हैं यहाँ तो इसमें कि मैंने तमटर का अच्छे से हूंक चाहे हैं, आज पेस्ट भी मनेंwar बनता है, करते हैं में नहें तेल चुटने लगे जब भी आपको सुबह टीफिन के लिए बनाना हो या फिर जटपड इसे बनाना हो अचानिक से महमान आ जाए और कुछ बनाना है तो आप अगर फ्रीज में छोले फ्रोजन है तो इसे आप तुरण 15 मिनिट में बना कर तयार करेंगे तो इसमें कुछ सुखे मसाले डालते हैं जैसे कि लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक लाल मिर्च का पाउडर मैं इसमें तोड़ा सा जादा डाल दिया है क्योंकि मुझे अच्छे से स्पाइसी छोले बनाने हैं आप अपने ही सब से लाल मिर्च का पाउडर और नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं तेल के साथ अच्छे से भून लेते हैं इन में कुछ ज़्यादा मसाले हम नहीं डालेंगे देख सकते हैं अच्छे से ये तेल छूट रहा है इस स्टेज तक आने तक हम इसको भूनना है अब डाल देंगे उबले हुए छोले और इसको मिलाते हैं आप सभी से एक छोटा सनिवेदन हैं अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज इसको लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फ्रेमिली में इसको जरूर शेर कर दीजिएगा देख सकते हैं बिना पानी डाले हम इसको अच्छे से मिला रहे हैं ताकि इस सभी मसाले का कोटिंग हमारे छोले पर अच्छे से आजाएं अब इसको थोड़ी देर के लिए ढख देती बिल्कुल एक से दो मिनिट के लिए पानी नहीं डाला था इस बात का आप द्यान दीजिएगा क्योंकि हमें इसमें अच्छे से इसको पकाना है ताकि मसालो का जो टमाटर, धन्या पाउडर जो खड़े मसाले हमने इसमें डाले थे उसका फ्लेवर हमारे छोले में अंदर तक जाए अब पानी डालेंगे तो जिस मिक्से के जार में हमने टमाटर का पेस्ट बनाया था उसमें ही पानी लिया शर्त इतनी कि पानी आपको गरम ही यूज़ करना है क्योंकि गरम पानी डालने से हमारे छोले जल्दी से पक भी जाएंगे और उनका फ्लेवर भी बढ़िया आएगा देख सकते हैं हमने करिब करिब एक से देड़ गलास के करिब इसमें पानी डाल दिया है अब इसको गाड़ा बनाने के लिए हम एक ट्रिक का यूज़ करेंगे जो ये छोले है ना उसी को ही मिकसी के जार में ले लीजेगा उसमें थूदा ऐसा पानी ले लीजेगा अब इसको हमें पीस ना है नहीं तो क्या होगा पानी एक तरफ और छोले एक तरफ जाएंगे इस तरह से छोलो को ही पिसकर इसमें डालेंगे तो अच्छे से गाड़ा भी हो जाएगा और हमारे छोले में एक ठिकनेस आजाएगी तो इससे छोले बहुत ही गाड़े-गाड़े से इसके ग्रेवी लगेगी एक तरफ पानी एक तरफ छोले नहीं होंगे तो इस ट्रीक को आप जरूर जरूर यूज़ करिएगा बहुत ही काम की चीज़ है क्योंकि हमने इसमें कोई अलग सा मसाला नहीं पिसा कोई इसमें ठेर सारे मसाले नहीं डाले फिर भी इसका फेक्चर आप देख सकते है तो इसको मिलाते हैं और इसको ढख कर हम पकाएंगे तो चलिए तब तक हम भटोरे का आटा लगाते है यहाँ पे मैंने गेहू का आटा लिया है ज्यादा तो से तीन कटोरी एक गेहू का आटा होगा और उसमें स्रिप एक कटोरी है, मैंने मैदा डाला है आप चाहे तो बीना मैदा डाले भी इसे बना सकते है हमारे चैनल पर गेहू की आटेस्स से तंदुरी रोटी कैसे बनाते है भटोरे कैसे बनाते है, वो भी रेशिपीज है आपको देखनी है तो उसे भी देख सकते है थोड़ा सा नमक डाल दिया था इसमें दही जरू से डाल दीजेगा मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने स्किप किया लेकिन भटूरे में जब हम दही डालते हैं तो आटा अच्छे से फर्मंट हो जाता है और उसका टेस्ट भी बढ़ जाता है अब एक ट्रीग हम यूज करेंगे इसको पहले सुखा अच्छे से मिलाते हैं ताकि नमक अच्छे से मिल जाए इसमें और मैदा और ग्योकाटा अच्छे से मिल जाए बिच में थोड़ा सा इससे पानी डालेंगे देख सकते हैं थोड़ा सा पानी डाल दीजेगा और उसमें डालना है सिक्रेट इंग्रेडियन्ट जो है चीनी जी हाँ पानी डाल दीजेगा और उसमें एक से दो चम्मत चीनी डाल दीजेगा चीनी डालने से बटुरे का टेस्ट पड़ेगा ही साथी साथ बटुरे में अच्छा कलर भी आएगा इस तरह से पानी में मिलाते हुए थोड़े से आटे में मिलाते हुए इसको मिलाएगा ताकि ये सभी आटे में अच्छे से मिल जाए अगर आप दही डाल रहे हैं तो इस चीनी के साथ मिला कर ही डाल दीजिएगा अब थोड़ा थोड़ा पानी डालका हम इसका आटा लगाते हैं पानी यहाँ पे रूम टेम्परेचर वाला ही लिया है मैंने कोई ठंडा या गरम ऐसा कुई नहीं है अब देख सकते हैं इसका डो हमने लगा लिया है थिकने साब देख सकते हैं बिल्कुल इसको ठीक नहीं बनाना है यानि कि सकता आटा नहीं लगाना होता है तब तक आप देख सकते हैं छोले में अच्छे से उबाला आ चुका है ग्रेवी देख सकती, इसका जो रस्सा बोलते है, उससे गाड़ा है, है ना, अब हमने इसमें कुछ मसाले तो नहीं डाले हैं, तो अब इसमें एक मसाला डालेंगे, छोले मसाला, एक चमच भर कर छोले मसाला डाल दीजिएगा, इंस्टन छोले बन कर तयार हो जाते हैं, ना क कोई इसमें कोई ग्रेवी के लिए मसाला पीस ना है, कसुरी मेथी जरू से डालनी है, और मिला दीजिए, और यहाँ पे हमारे अच्छे, टेस्टी, स्पाइसी, छोले बन कर तयार हैं, तो चलिए, आब हम इसको साइड में रख देते हैं, और भटुरे की तरब जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे आटा भी अच्छे से रेस्ट कर चुका है, पाच मिनिट के लिए मैं इसको रेस्ट पे रखा था, आप चाहे तो दस मिनिट भी रख सकते हैं, लेकिन सुबर जब थोड़ी से जल्दी होती है, हमें जल्दी जल्दी में बनाना होता है, इसको सुखे हैं दीजेगा, तेल हमें यहाँ पे अच्छा कासा गरम ही चाहिए, तब ही हमारा भटुरा अच्छे से फुलेगा, इसमें कोई हमने सोडा या बेकिंग पॉडर का यूज नहीं किया है, फिर भी देख लीजेगा, भटुरा कितना अच्छे से फुला है, और इसमें जाकर या होटेल में जाकर खाना तो भूली जाएंगे, कम मसालों में, कम टाइम में बनने वाली रेसिपी है, आप इसे जरूर ट्राइ कर सकते हैं, और बनाने के बाद आपके अनुगों मेरे साथ जरूर शेर कर दीजेगा, रेसिपी अच्छी लगी है, थोड़ी भी यू सब्सक्राइब कर दीजेगा,